हाई वेवर्स वेलकम टू मैं चैनल पॉच गलो फ्रेंट्स आज मैं चार्कूल पील आफ मास बनाऊंगी अपने लिए क्योंकि मेरे फेस बे बहुत ही ब्लैकेट्स और वाइटेस हो गए है दूसरा और एक तरीका है इसको आप मेल्ट कर सकते हैं आप इसमें गरम पानी डालके इसको कुछ देर के लिए चलाके इसको ऐसे ही छोड़ देजिए इससे क्या होगा ये जो जेलेटिन है वो मेल्ट हो जाएगा तो आपको जो अच्छा लगया उसी तरीके से इसको मेल्ट कर सकते हैं लेकिन मैं इसे डबल वॉयलर में मेल्ट करूंगी 10-15 मिनिट के बाद ये जो जेलेटिन है ये मेल्ट होके रेडी है अभी इसमें मैं डालूँगी अलोवेरा जिल दो चमच अलोवेरा जिल से अपका जो सकेन है वो जेलेटिन के वज़े से जो ट्राई हो जाता है वो अपका नहीं होगा फिर इसके बाद आपको डालनी है एक चमच चारकुल पाउडर क्योंकि मैं चारकुल पील आफ मास्क बना रही हूँ तो इसमें आपको चारकुल पाउडर तो डाल नहीं है आप चाहे तो जेलेटिन के बदले किसी भी कमपनी का जो पील आफ मास्क है आप यहां पर यूज़ कर सकते है भासं अवी इंग्रियिंज को अच्छे से मिला देना है इसको mix कर लेने के बाद आपको पाँच मिन्ट के इसको ऐसे ही छोड़ देना है पिर आपको इसको अपने face पे apply करना है इसको apply करने से पहले आपको याद रखना पड़ेगा कि आपको जो face है वो अच्छे इस चीज को आपको ध्यान रखना है देखिए मैं बारी बारी पूरे फेस पे इसको अपलाई कर रही हूँ आप जादा मोटी लेयर मत लगाईएगा नहीं तो आपको निकालने में भी प्राप्लिम होगी और यह जो लेयर होगा वो सुखेगा नहीं बहुत ही डेली से यह प्रां मैं अधर क्षेगार बीद्वाजी आपको इसको निकालती समयुत हैं बृडवी क्राइब बल्कुल भीजल लिवाजी नहींrare वहाँ वहाँ स्किन कितना साफ और ब्राइट दिख रहा है आपको इसको आपको महीने में सिर्फ दो बार ही इस्तमाल करनी है इससे जादा आपको इस्तमाल नहीं करनी है नहीं तो आपको जो स्किन है वो संसरीव हो जाएगा मैंने सारे पील ओफ मास को हटा लिया है इसको मै धोके आपको दिखाती हूँ, एक ही बारी में इतना फर्क आया है मेरे स्किन के कम्प्लेक्शन में, देखिएगा कि मेरे जो स्किन है वो कितना ही bright हो चुका है एक बार के इस्तमाल से, देखिए मैं यह नहीं कहुंगी कि एक बार के इस्तमाल से ही आपको गोड़ा बना देग या आपको brightness लाके देगा इसको कम सकाँ आपको इस्तमाल करनी है जितना मतलब महीने में दो बार या एक बार आपको इस्तमाल जरूर करनी है या आपके face के open pores को भी clean करता है और sun tan को भी remove करता है इसके कई बार के इस्तमाल से आपको बहुत जादा फर्क जरूर दिखेगा peel of mask जबी भी लगाए उसके बाद एक अच्छा सा जो moisturizer है उसका इस्तमाल जरूर करें नहीं तो आपको जो face है वो dry होने लगेगा आप इसको जरूर इस्तमाल करें मेरे बताए हुए तरीके से और वीडियो अगर अच्छे लगी हो तो मेरे चैनल को एक like, subscribe और comment जरूर कीजिएगा फिर मिलता है next वीडियो में